अभी अभी जो संदेश आप सुनने वाले हैं उसे अर्ल नाइटिंगल ने 1956 में लेखा था और रिकॉर्ड किया था। उसके अपने परिवार के ही तरह जिंदेगी भर बस जीवित रहने के लिए जूचते रहते हैं। सेल्स मैनों के एक छोटे समों के बीच उसका रिकॉर्डेट संदेश सुनवाया गया। जब अर्ल लोट कर वापस आया तो उसे मालूम हुआ कि उसकी संदेश का उन लोगों पर ऐसा जादू भरा असर हुआ है कि वे अपने परिवार और अपने दोस्तों के लिए उस रिकॉर्डिंग की कौपी चाहते हैं। इस भारी फर्माईश को पूरी करने के लिए अर्ल ने कोलंबिया रिकॉर्ड से बाद की और अपने रिकॉर्ड की कई प्रतियां बनवाई। नन्हे सी पौद थे जिस पर व्यक्तिकत विकास का एक व्यापक उद्योग पनपा और इस्थापित हुआ। बदलती दुनिया का सबसे बड़ा प्रायोजन वाला रेडियो प्रियोग्राम बन गया जिसे देश विदेश में सुना जाने लगा। मैं डायना नाइटेंगिल हूँ। जिसने उनके जीवन को सबसे ज्यादा प्रभावित किया है। अर्ल ने अपने जीवनकाल के पिछले 32 वर्षों में सरवाथिक आश्चेरी जनक रहसे को बदलते समय के साथ कई बार संशोथित किया। इन परिवर्तनों के कारण और इनके बावजूद मेरा विश्वास है कि आप इस मूल रिकॉर्डिंग के एतिहासिक महत्व की सराहना करेंगे। जब आप सुनेंगे तब निश्चित तोर पर गौर करेंगे कि ये संदेश आज भी उतना ही सही, उतना ही किमती और उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कभी उस समय था। तो अब मैं आप सब को आमंत्रत करती हूँ कि आप आराम से बैठ जाएं और अर्ल नाइटिंगल के इस मूल रिकॉर्डिंग सरवाथिक आश्चरजनक रहसे का आनन्द उठाएं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस दुनिया का सबसे आश्चरजनक रहसे क्या है इस बात को अभी बहुत लंबा समय नहीं गुजरा है कि महान चिकटसक और नोबेल पुरसकार विजेता अलबर्ट स्विजजर से लंदन में एक इंट्रव्यू के दौरान किसी रिपोर् नहीं है और आज मैं भी इसी के बारे में आप से बात करना चाहता हूँ आज हम एक सुनहरे युग में रहे हैं ये वो दौर है जिसके लिए आजनी हजारों वर्षों से सपने देख रहा था और महनत कर रहा था लेकिन जब आज ये दौर हमें उपलब्द हो गया है तो हमन इसे प्रदत मान लिया है यूँ ही उपहार में मिला हुआ लेकिन इसके पीछे छेपे संगहर्श और महनत को हम भूल गए हैं लेकिन क्या आपको मालूम है कि दरसल होता क्या है चलिए हम ऐसे सो लोगों को लेते हैं जिन्होंने 25 वर्ष की उमर में अपने कैरियर की प्रदत में अपने 25 वर्ष की उमर आते आते जानते हैं क्या होगा पैसेट वर्ष की उमर तक उन्में से एक अमीर बन गया होगा चार आर्थिक रूप से आत्म निर्भर हो चुके होंगे इस उमर में भी काम कर रहे होंगे और बाकी नब्बे टूट चुके होंगे अब ज़रा एक पल सोचिए सो लोगों में से सिर्फ पांच किसी इस्तर तक पहुँच सके इतने ज्यादा नाकाम क्यों रहे उस चमक उस चंगारी का क्या हुआ जो पचीस वर्ष के उमर में उनके भीतर थी वे सपने वे उम्मीदें वे योजनाएं क्या हुई आदमी जो करना चाहता है और जो कर पाता है उसके बीच इतना बड़ा अंतर क्यों है जब हम ये कहते हैं कि सिर्फ पांच प्रत्रशत ने सफलता हासल की तो हमें सफलता को सपष्ट भी करना होगा और ये है सफलता की परिभाशा सफलता का अर्थ है किसी महान लक्ष को सपष्ट नर्धारित कर उस दिशा में आगे पढ़ना अगर एक आदमी पहले से नर्धारित लक्ष की दिशा में काम कर रहा है और जानता है कि वो कहां जा रहा है और कहां उसे जाना है तो वही आदमी सफल है यदि वो ऐसा नहीं कर रहा है तो वो असफल है यानि सफलता निर्धारित लक्ष को समस्ते हुए उस दशा में आगे बढ़ना है महान मनोवज्यानिक रोलो में ने एक अदभुत किताब लिखी है मनुश्रुकी स्वेम की खोच इस पुस्तक में उन्होंने कहा है हमारे समाज में साहस और होसले की विपरीत चीज कायरता नहीं है बलकि ये है अनुरूपता आज हमारे सामने जो सबसे बड़ी मुसीबत है वो है अनुरूपता यानि बिना सोचे समझे भीड के अनुरूप चलने की मनस्त थे अधिकांस लोग वैसा ही कर रहे हैं जैसा दूसरे कर रहे हैं ये जाने समझे बगएर की क्यों लगबख साथ वर्ष की उमर से हम पढ़ना शुरू कर देते हैं पचीस के होते होते हम रोजी रोटी कमाना शुरू कर देते हैं साथ ही परिवार की देखभाल भी लेकिन 65 वज़ की उम्र का होने पर भी हम ये नहीं सीख पाते कि आर्थिक रूप से आत्म निर्भर और निश्चन्द कैसे हुआ जाए क्यों इसलिए कि हम बस औरों की लीग पर चलते हैं और मुश्किल यही है कि हम समाज के उस बड़े और गलत प्रतिशत का अनुकरन कर रहे हैं यानि उन 95 प्रतिशत का जो काम्याप नहीं हुए अब सवाल यह है कि ये लोग इतनी बड़ी संख्या में लोग औरों की नकल क्यों करते हैं इसका उत्तरवे भी नहीं जानते इन लोगों का विश्वास है कि परिस्थितियों ने उनका जीवन एक सांचे में गढ़ दिया है ऐसे लोग बाहर से बाहरी शक्तियों से नरदेशत होने बाले लोग है एक बार बहुत सारे कामकाजी लोगों पर एक सर्वे किया किया और उनसे ये सवाल पूछे गए कि आप काम क्यों करते हैं सुबर सबेरे क्यों उटते हैं बीस में से उननीस लोगों के पास इसका कोई कारण नहीं था यदि आप उनसे पूछें तो वे कहेंगे सभी लोग सबेरे उटकर काम पर निकल जाते हैं और यही कारण था कि वे इसे करते थे क्योंकि बाकी लोग भी ऐसा ही कर रहे हैं अब हम सफलता की अपनी परिभाशा पर वापस चलें सफल कौन होता है सिर्फ वही आदमी जो अपना लक्षे सपच्ट कर फिर उसकी तरफ आगे बढ़ता है ऐसा आदमी कहता है मुझे जीवन में ये बनना है और फिर उस दशा में काम शुरू करता है मैं आपको बताता हूँ कि सफल लोग कौन है वो स्कूल टीचर सफल है जो बच्चों को इसलिए पढ़ा रही है क्योंकि वो यही करना चाहती थी वो औरत अपने जीवन में सफल है जो एक पत्नी और एक मा है क्योंकि वो पत्नी और माही बनना चाहती थी और वो अपनी जब्मदारी अच्छी तरह निभावी रही है वो कोने का गैस स्टेशन चलाने वाला आदमी सफल है क्योंकि उसने यही पेशा अपनाने का लक्ष नरधारित किया था वो सेल्समेन काम्याब है जो एक टॉप सेल्समेन बनना चाहता है और इसी उद्देश से अपना व्यवशाई जमाता है हर वो आदमी सफल है जो पहले से अपना सोचा और नरधारित काम काफी सोच विचार कर कर रहा है क्योंकि यह वही काम है जिसे उसने सोच विचार कर करने का फैसला किया था लेकिन बीस में से सिर्फ एक आदमी ही ऐसा कर पाता है और किसी से कोई प्रतिसपर्धा करने की जगे हमें स्वैम अपना कुछ मौलिक स्रिजद और स्थापित करना है लगभग बीस सालों तक मैं उस कुझी की खोश करता रहा जिससे आदमी के आने वाले कल के बारे में पहले से सब कुछ मनमाफिक निर्धारित किया जा सके क्या ऐसी कोई कुझी है मैं जानना चाहता हूँ जिससे भविश्य के बारे में सब कुछ तै कर दिया जाए और हम पहले से ही उसकी भविश्य बानी कर सके क्या ऐसी कोई कुझी है जो आदमी को सफल होने की गारंटी दे सके काश आदमी इस कुझी के बारे में जान सके और इसे इस्तेमाल करना जान सके मैं आपको बताऊँ ऐसी कुझी उपलब्द है और मैंने इसे पाया भी है क्या आपको कभी इस बात पर हैरत हुई है कि दुनिया में इतने सारे लोग कड़ी महनत और इमानदारी से काम करते हैं लेकिन उन्हें जीवन में कुछ खास हासल नहीं हो पाता जबकि कुछ लोगों को बिना महनत किये ही बहुत कुछ उपलब्द हो जाता है यानि उनके हातों में कोई जादू है जी हाँ आपने कई लोगों को कहते भी सुना होगा वो जस चीज को भी छूदेता है सोना हो जाता है कYा आप ने कभी गव़ुर किया है कि एक आदनी जो अपने जीवन में कामयाब हुआ वो हमेशा सफलता के दिशा में ही प्रेदनशील रहा जबकि असफल व्यक्पे हमेशा असफलता के दिशा में ही काम चलता रहा ऐसा सिर्फ लक्षियों की वज़े से ही हुआ हम मेंसे कुछ लोगों के सामने लक्षे होते हैं और वे उसी दिशा में काम करते हैं जबकि कुछ लोगों के सामने कोई लक्षे ही नहीं होता लक्षे साथ रखने वाले व्यक्ति सभल होते हैं क्योंकि उन्हें मालूम होता है कि किस दिशा में आगे बढ़ना है। एक ऐसे जहाज के बारे में सोचिए जो बंदरगाह से बस चलने ही बाला है अपनी यात्रा के पूरे नक्षे और पूरी योचना के साथ। जहाज के कैप्टिन और चालक दल के सरस्यों को ये अच्छी तरह मालूम है कि इसे कहा जाना है और कितना समय लगेगा। इस जहाज के सामने एक सपष्ट लक्ष है सपष्ट लक्ष और सपष्ट मैप रखने वाला जहाज 10,000 बार अभियानमे से 9,999 बार अपने उसी लक्ष पर पहुँचेगा जहां के लिए ये रवाना हुआ था यानि शत प्रतिशत लक्ष पर अब इसी तरह के एक दूसर जह जहाज के बारे में सोचिए, फर्क सिर्फ इतना है कि इस पर कोई कैप्टन नहीं है और नाहीं कोई चालक सरस्ये, इस जहाज के सामने कोई लक्ष नहीं है, कोई उद्देश नहीं है, बस इंजन स्टार्ट करके इसे जाने दिया जाता है, मैं सोचता हूँ कि आप भी कोई मार्ग दर्शन बिल्कुल यही बात मनुष्य पर भी लागू होती है एक सेल्समैन का ही उधारन दीजे आज दुनिया में कोशल सेल्समैन के व्यवसाय से बढ़कर काम्याबी की उम्मीद किसी और पेशे में नहीं है अगर हमारे सामने लक्षेस पच्ट हों और हम अपन किसी ने एक बार कहा भी था कि आज मानव जाती का पूरा ध्यान मजबूत लोगों को फाइदा उठाने से रोकने में नहीं बलकि कमजोर लोगों को नुक्सान उठाने से रोकने में है आज अर्थ विवस्था के तुलना एक काफिले से की जा सकती है जिस तरह काफिला उसी गति से आगे बढ़ता है जिससे उसकी सबसे धीमी गतिवारी टुकडी भी साथ साथ चल सके ठीक उसी प्रकार आज पूरी अर्थ विवस्था अपनी सबसे कमजोर कड़ी की हिफाज़त में धीमी पढ़ गई है इसलिए आज रोजी रोटी कमाना तो काफी आसान हो गया है आज आजीविका के लिए या परिवार चलाने के लिए किसी खास बुद्ध या प्रतिभा की जरूरत भी नहीं पड़ती आम तोर पर आदमी रोजी रोटी की इसी सुरक्षा की तलाश में रहता है और ये तथा कथट सुरक्षा हमें उपलब्द भी है लेकिन ये फैसला हम करना है कि सीमा रेखा से कितनी उचाई का लक्ष हम अपने लिए निर्धारित करना चाहते हैं चलिए अब हम दुनिया के सबसे अश्चर जनक रहसे पर यानि जो कहानी मैं आपको सुनाना चाहता हूँ उस पर वापस चलें जीवन में इस पश्च लक्ष रखने वाले का जो आज है आपको अचनक वो स्वभाग्य मिल जाएगा जो अरसे से आपको लुभाता रहा है आप जो कुछ भी चाहते हैं वो सब आपके समक्ष साकार हो जाएगा और आप उन सभी चिंताओं समस्याओं और परिस्थतियों से मुक्त हो जाएंगे जो अरसे से आपको घ दोराने दीजिये, हम जैसा सोचते हैं, वैसा ही बनते हैं। पूरे टिहास में जो भी महान बुद्धिमान लोग हुए हैं, चाहे वे शिक्षक हों, दार्शनिक हों या पैगंबर हों, उनके विचारों में कई मुद्दों को लेकर मद्भेद रहा है। लेकन एक मात्र इसी म बात को इस प्रकायर कहा है कि ये मनुष्य चाहे और प्रतीक्षक तरे, तो हर चीज उसे हासल हो सकती है। बहुत लंबे और गहन चंतन मनन के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूँ कि एक निश्यत लक्षे वाला मनुष्य हर हाल में इसे पूरा करता है और अगर कि सबसे बड़ी खोज यही है कि मनुष्य अपनी सोच और अपने विचारों में परिवर्तन लाकर अपने जीवन को भी बदल सकता है। और उन्होंने ये भी कहा कि जरूरत सिर्फ इस बात की है कि हम अपने जीवन में वांचित चीजों को वास्ताओं में घटित हुआ मान आप किसी परिणाम विशेश के बारे में काफी ज्यादा सोचें तो आप नश्यत तोर पर उसे हासल भी कर लेंगे। अगर आप अमीर बनने के इच्छा रखते हैं तो आप नश्यत तोर पर अमीर बन जाएंगे। यदि आप विद्वान बनना चाहते हैं तो विद्वान सामने हो ऐसा नहो कि एक ही समय सैक्णों अलग-अलग चीज़ों पर आपका ध्यान बटके आपको बाइबल का वो कथन याद होगा कि जो विश्वास करता है उसके लिए सब कुछ संभव है डॉक्षर नॉर्मन विंसें पेले ने कहा है कि पूरी स्रिष्टि के महानतम नियमो में से ये एक है कि अगर आपकी सोच नकारात्मक हो तो नकारात्मक परिणाम ही आपके सामने आएंगे और यदि आप सकारात्मक सोचें तो जो भी आप करेंगे उसका नतीजा भी सकारात्मक होगा ये एक साधारन सी वास्तविक्ता है जो सम्रिध्धी और सफलता के इस और हम उन सभी मोर्चों पर हार जाते हैं जहां हम जीत सकते थे। जॉर्ज बरनाट शौ का कहना है कि लोग अपनी हालत के लिए हमेशा अपनी परिस्थितियों को दोश देते हैं। लेकिन मैं परिस्थितियों में विश्वास नहीं करता। इस दुनिया में काम्याबी हासिल करने वाले लोग वे लोग हैं जिन्होंने काम की शुरुआत की और अपनी मंचाही परिस्थितियों खुद बनाई। ये वास्तविक्ता कितनी सुखत है और जिस किसी ने भी इस पर विश्वास किया है उसने सफलता हासिल की है। हम वही बनते हैं जिसके बारे में हम सोचत हैं इसलिए अगर हम किसी ठोस और सार्थक लक्ष के बारे में सोचें तो हम जरूर इसे हासल भी कर लेंगे। दूसरी और वो आदमी जिसके सामने कोई लक्ष नहीं है जिसे नहीं मालूम कि उसे कहां जाना है और जो इसी बज़े से संशे, भय, चिंता और परिशानियों म ही बन पाएका। बलकि हम मानव मन की तुलना में ही जमीन का उधारन दे रहे हैं, जमीन की ही तरह मन को भी इस बात से कोई मतलब नहीं है कि आप उसमें कैसे विचार बोते हैं, बस जो कुछ भी इसमें बोया जाएगा, वो उसी की फसल आपको वापस लोटाएगा। यही वास्तविक्ता ल बात में दो तरह के बीज हैं, एक तो किसी अनाच का और दूसरा किसी जहरीले पौधे का। मस्तिश के जमीन से कहीं ज्यारा भरोसे मंध है, कहीं ज्यारा उर्वर और कहीं ज्यारा चमतकारी, लेकिन ये जमीन के सध्धानत पर ही काम करता है। ये भी इस बात की चिंता नहीं करता कि हम इसमें क्या बो रहे हैं। बस जो कुछ बोया जाएगा, उसे ही इसे वापस ल आपको मालूम है कि मानो मस्तिश्क आज इस धर्ती पर एक मात्र अंतिम महादेश है जिसका आज तक अन्वेशन नहीं हुआ है इसमें हमारी कल्पना से भी परे सुख सम्रिद्धी भरी पड़ी है यदि हम सकारात्मक विचार डाले तो ये भारी सभलता और सुख सम्रिद्ध हमें वापस लोटाएगा आप कह सकते हैं कि यदि ये सही है तो लोग अपने मस्तिश्क का अधिक इस्तेमाल क्यों नहीं करते लोगों के पास इसका भी जवाब है हमारा मस्तिश्क एक उन्नत यंत्र के रूप में हमें जन्म से ही मिला हुआ है नेशल्क मुफ्त और जो ची हमारे जीवन में वास्तों में महत्वपून हैं वे हमें नेशल्क मिली हुई हैं और जिन चीजों के लिए हम पैसे खर्चते हैं वे इनके मुकाबले काफी हलकी हैं स्तरहीन और उन्हें किसी भी चीज से बदला जा सकता है लेकिन प्रकृति की और से नेशल्क मिली चीजें कभी बदली नहीं जा सकती और दूसरी बात ये कि मानव मन की शक्तियों का भरपूर उप्योग नहीं हुआ है मन इतना शक्तिशाली है कि इसे जो भी काम सौपा जायक कर सकता है लेकिन आम तोर पर हम बड़े और महत्वपून कामों के बदले छोटे मोटे कामों के लिए ही इसका इस्तेमाल करते हैं कई विशो विद्यालेओं ने ये साबित कर दिया है कि हम में से अधिकांश लोग अपनी ख्षमता का दस प्रत्रशत ही इस्तेमाल करते हैं हमारी शेश ख्षमता यूही अंचोई रह जाती है अब आप फैसला कीजिए कि आपको क्या करना है अपना लक्ष अपने मस्तश के रूपी जमीन में बो दीजिए ये आपके पूरे जीवन का सबसे महत्तोपून फैसला है आप एक बेहत कामयाब सेल्समैन बनना चाहते हैं कंपनी के कुशल और सक्रिय करमचारी के रूप में जगे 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 जाना चाहते हैं आपको सिर्फ ये करना है किस लक्ष रूपी बीज का रोपन अपने दिलो दिमाग में कर लें जतन से एकागर चित होकर इसकी देख भाल करें लक्ष की दिशा में आगे बढ़ें कारिशील रहें और एक दिन आपका सपना हकीकत में बदल जाएगा कोई सवाल ही नहीं है कैसा ना हो आप समझ लीजिए कि ये प्रकृति के अन्य नियमों की तरह एक नियम है जैसा सर आईजेक नियम का गृत्वा कर्शन का नियम है कि यदि आप किसी अमारत की छट से चलांग लगा दें तो आप नीचे ही आएंगे उपर नहीं जा सकते प्रकृति के सभी नियम हमेशा सही होते हैं हमेशा काम करते हैं आप भी बिलकुल सकारात्मक दिशा में अपने लख्ष के बारे में सोचिये हमेशा जागी आँखों से सपना देखिये कि आप में अपना लख्ष o कर दिया है उन कामों के बारे में सोचिये और खुद को उन्हें करता हुआ भी देखिये इतनी काम्याबी हासिल कर ली है लेकिन इसके बावजूद लोग समस्याओं से जूजने में तनाव ग्रस्त हो रहे हैं और खुद को असमाइक मौत की तरफ धकेल रहे हैं ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि उन्होंने महान प्राकृतिक नियमों को अपनाना नहीं सीखा जो हमारे लिए बेहत कारगर और लाबकारी हैं कृपया अपसाइट भी सुनिये हमारे सोचने विचारने के तरीके में ही ये चमतका छुपा है दरसल हर व्यक्ति अपनी समस्त सोच का ही योगफल होता है वो स्वीकार करे या न करे लेकिन वो आज जहां जिस स्थति में भी है वो उसकी अपनी सोच का ही नतीजा है हम में से हर एक को भविश में भी अपनी आज की सोच का ही प्रतिफल मिलने वाला है क्योंकि आज कल यागले महीने यागले वर्ष हमारी सोच की जो दिशा रहेगी उसी से हमारा भविश या हमारा जीवन निर्धारित हो का आपका मन मस्तश्क ही आपके संपून व्यक्तित्व और जीवन को निर्धेशित करता है मुझे याद है एक बार में कहीं जा रहा था रास्ते में सुलक के नारे मन एक भारी भरकम मशीन को भीशन आवास के साथ कांग करते देखा मशीन एक बार में करीब 20 टन मिट्टी उठा रही थी और एक छोटा सा आदमी पहिया हातों में थामे मशीन को निर्धेशित कर रहा था एक दम से मुझे लगा कि इस मशीन की तुलना मानव मस्तश्क से की जा सकती है और विशाल उर्जा के स्रोत इस मस्तश्क रूपी मशीन का नियंतरन हमारे अपने हाथों में है क्या आप हाथ पर हाथ धरे बैठे रहेंगे और इस शक्तशाली मशीन को इसी के भरों से छोड़कर किसी खड़ में गिर जाने देंगे या आप दोनों हाथ मजबूती से इसके वील पर जमाए रखेंगे और इसकी ताकत किसी खास उद्देश के लिए लगाएंगे ये दोनों विकल्प आपके उपर हैं क्योंकि आप ड्राइविंग सीट पर बैठे हैं और मशीन का नियंद्रन आपके हाथों में है अब देखाना आपने कि हमें सफलता प्रदान करने वाला नियम भी एक दोधारी तलवार की तरह है हमें अपनी सोच अपने विचारों पर नियंद्रन रखना चाहिए विचारों का ये नियम जहां एक और आदमी को सफलता सुक और सम्रिद्ध की और ले जाता है उसे जीवन में वे खुशियां उपलब्ध कराता है जिनका उसने अपने और अपने परिवार के लिए कभी सपना देखा था वहीं दूसरी और यही नियम उसे गटर में भी धखेल सकता है सब कुछ इस बात पर निर्भर करता है कि मनुशे किस तरह इस नियम का इस्तिमाल करता है यही है दुनिया का सबसे आश्चर जनक रहसे अब सवाल यह है कि मैं इसे आश्चर जनक क्यों कहूं और रहसे भी क्यों कहूं वास्तों में ये कोई रहसे तो बिलकुल नहीं है पहले पहल किसी बुद्धिमान व्यक्ति ने इस प्राकरतिक नियम की सच्चाई प्रमानिक की थी और बाद में पूरी बाइबल में बार बार इसका जिक्र हुआ है लेकिन बहुत थोड़े लोगों ने इसे समझा और सीखा है यही कारण है कि ये लोगों के लिए आश्चर जनक है और इसी वज़े से ये रहसे भी बना रहा है मेरा विश्वास है कि यदि आप अपने शहर की गलियों में जाएं और एक एक कर हर व्यक्ति से पूछें के सभलता का रहसे क्या है तो आपको महीने भर की कोशिश के बाद ऐसा एक भी आदमी नहीं मिलेगा जो आपको ये बता सके आज जो कुछ हमने जाना है वो हमारे लिए वास्ताओं में अक्कंत मूलेवान है यदि हम इसे समझ कर इसे जीवन में लागू भी कर सकें ये ने सिर्फ हमारे लिए बलके हम से जुड़े और हमारे आसपास के हर व्यक्ति के लिए महत्पून है जीवन को नीरस और उबाओ नहीं बलके एक उतेजना पून अभियान होना चाहिए आदमी को अपनी जंदगी पूरी जंदा दली से भरपूर जीनी चाहिए उसे सुबे सबेरे नीन तूटने पर खुश होना चाहिए उसे अपना मन पसंद व्यवसाए करना चाहिए क्योंकि वो इसे बहतर ढंग से करता है एक बार मैंने एक दैनेक के संपारक का व्याख्यान सुना था उन्होंने अंत में जो कुछ कहा उसे मैं कभी भूला नहीं पाया उन्होंने कुछ इस तरह कहा था कि अपने व्यवसाए में मैंने कई बातें जानी एक तो ये कि लोग मूल रूप से भले होते हैं और ये भी के हम सभी कहीं से आए हैं और हमें कहीं जाना है इसलिए इस धर्ती पर बीच का समय हमें एक रोमांचक अभियान की तरह बिताना है श्रिस्टि के रचाईता ने कहीं पहुँचने के लिए कोई सीड़ी नहीं बनाई है लेकिन उस महान शिक्षक ने उस रचाईता ने समय समय पर इस रहसे का उधगाटन किया है कि तुम जैसा विश्वास करोगे वो तुम्हारे समक्ष सत्य बन कर अवतरित होगा मैं आपको परीक्षा का एक मौका देना चाहता हूँ ये परीक्षा 30 दिनों तक चलेगी नहीं सक्षाई से लागू होते हैं जितनी की शृष्ष्टी की अन्यवस्तूओं पर इन नीमों में से एक है कि प्रतेक्रिया की बिलकुल समान और विपरीत प्रतेक्रिया होती है यदि हम अपने आप पर इसे लागू करें तो इसका मतलब है कि हम मूले चुकाए बिना कुछ भी हासिल नहीं कर सकते 30 दिनों के आपके प्रयोग का नतीजा बिलकुल उसी अनुपात में होका जिस अनुपात में आपने प्रयास किया होका एक डॉक्टर बने के लिए आपको कई वर्षों तक कटिन परिश्यम और अध्यन करने का मूले चुकाना होका उसी तरह औरों को समझाने या सहमत कराने में या विक्री के व्यवसाई में भी हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करेगी कि चीजों को बेच सकने की या विचारों को दूसरों तक पहुँचाने की या सुईकरित करानी की भी हमारी क्षमता कितनी है लेकिन औरों को बहतर जीवन पाने का तरीका समझाने में हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि हम अपने प्रयास में कितना मूले चुकाते हैं और हमें ये मूले चुकाने को तैयार भी रहना चाहिए अब सवाल है कि ये मूले है क्या इसमें कई बाते हैं पहली तो ये कि हमें बाउधिक रूप से और भावनात्मक रूप से ये समझ लेना चाहिए कि हम जैसा सोचते हैं बिलकुल वैसा ही बनते भी हैं इसलिए अपने जीवन को नियंतरत करने के लिए हमें अपने विचारों को नियंतरत करना होगा यानि हमें अच्छी तरह समझ लेना होगा कि जैसा हम बोएंगे वैसा ही काटेंगे दूसरी बात हमें अपने मन से सभी अडचनों और बेडियों को काट फेंखना होगा और ये सोचकर काम को अधिकतम आगे बढ़ाना होगा कि यही काम हमारे लिए दैवी रूप से निरधारित है यानि ये समझना होगा कि सभी सीमा रेखाएं हमारी खुद की बनाई हुई हैं और हमारे सामने कल्पना से भी बढ़कर अवसर मौचूद हैं अर्थात हमें तमाम संकीरनताओं से और पूरवा ग्रहों से उपर उठना होगा तीसरी बात अपनी समस्या पर सकारात्मक रूप से सोचने के लिए खुद को प्रिरित करने में पूरी क्षमता और साहस का इस्तिमाल करना होगा और साथ ही अपने लिए एक निश्यत और स्पष्ट लक्ष दिर्धारित करने के दिये भी अपने मस्तिश को लक्ष के बारे में सभी संभव कोणों से विचार करने का अवसर देना होगा अपनी कलपना को खुली छूट देनी होगी कि वो हर संभावित समाधान की परक कर सके ये विश्वास करने से इंकार करना होगा कि लक्ष प्राप्ति के मार्ग में कभी कोई परिस्थिते आपको हरा भी सकती है जब आपको लक्ष की ओर ले जाने वाला मार्ग स्पस्ट दिखे तो बिलकुल ततपरता से फैसला लेते हुए काम करना होगा और अपने आपको लगातार इस तत्थ से अवगत कराते रहना होगा कि आप अपनी उपलब्धियों के ख्षेतर के बीच और बीच खड़े हैं और चोथी बात कि आप जो कुछ भी कमाएं उसका दस प्रत्रशत नश्चित रूप से बचाएं ये हमेशा याद रखें कि आपका व्यवसाय चाहे जैसा भी है यदि आप मूली चुकाने को तयार हैं तो उसमें अनंतसम भावनाएं भरी पड़ी हैं आईए हम उन महत्वपूर्ण बिंदूओं को दोहरा लें जो एक खुबसूरत जीवन बिताने के मूली के तौर पर हमें चुकाना है पहला हम वैसा ही बनेंगे जैसा हम सोचते हैं दूसरा कलपना शब्द का महत्व समझें और अपने मस्तिश को उची उड़ान भरने दें तीसरी बात साहस हर दिन अपने लक्ष पर एकागर चित्त हूँ और चौती बात जो भी कमाएं उसका दस प्रतिशत बचाएं साथ ही ये भी याद रखें कि कोई भी विचार तब तक वियर्त है जब तक हम उसे कार्यान वित नहीं करते हैं और अब मैं तीस दिनों के परीक्षण को समझाने की कोशिश करूँगा अपने दिमाग में ये इसपश्ट कर लें कि इस परीक्षण में आप कुछ भी खोने नहीं जा रहे हैं बलकि मुम्किन है कि आप सब कुछ पा सकते हैं दो बाते हम सब पर लागू होती हैं हम सब कुछ न कुछ चाहते हैं और हम सब किसी न किसी चीज से भैभीत रहते हैं मैं चाहूंगा कि आप एक कार्ट पर लिखें कि वो क्या चीज है जिसे आप सबसे ज़्यारा चाहते हैं हो सकता है कि ये रुपया पैसा हो आप अपनी आमदनी दोगुनी करना चाहते हो या एक खास परिमार में रुपया कमाना चाहते हो हो सकता है कि आप एक खुबसूरत मकान चाहते हो या अपने व्यवसाय में एक काम्याबी चाहते हो या फिर जीवन में एक खास मकाम की तमना हो आपको या फिर परिवार में ज्यादा तालमेल और एकता क्या भिलाशा हो हम सब कुछ न कुछ की तमन्ना जरूर रखते हैं आप अपने कार्ट पर सपश्ट लिखिए कि आपकी कामना क्या है ये निश्रित कर लीजिए कि यही आपका एक मात्र और सपश्ट लक्ष है आप अपना ये कार्ट किसी और को मत दिखाईए बलकि उसे अपने पास रखिए ताकि आप दिन भर में कई बारे से देख सकें इस पर लिखे गए लक्षे के बारे में हर सुबह नीन से जागने पर प्रफुलित और शांत चित्त से सोचिए दिन भर में जितनी बार मौका मिले इस कार्ट को देखिए और रात में सोने जाने से पहले भी देखिए कार्ट को देखते समय ये बात याद रखें कि आप वैसे ही बनते हैं जैसा आप सोचते हैं और चूंके अभी आप अपने लक्ष के बारे में सोच रहे हैं इसलिए ये समझे के बहुत जल्दी ही आप इस लक्ष को हासिल कर लेंगे दरसल जिस पल आपने अपने इच्छा कार्ट पर लिखी और उसके बारे में सोचना शुरू किया उसी पल से वो लक्ष आपका हो किया जब आप काम से बाहर निकलते हैं तो आस पास फैली प्रचुरता की और देखिए इस तरह की प्रचुरता पर आपका भी उतना ही अधिकार है जितना औरों का है यदि आप चाहें और प्रयत्न करें तो ये प्रचुरता आपकी हो सकती है अब हम थोड़े मुश्किल हिस्से की तरफ आते हैं मुश्किल इसलिए कि इसके अनुसार आपको कुछ नई आदतें विक्सित करनी होगी और नई आदतें आसानी से नहीं बनती हैं लेकिन अगर एक बार पढ़ जाएं तो फिर जीवन भर आपके साथ बनी रहती हैं जिस चीज से भी आपको भै लगता हो उसके बारे में सोचना बंद कर दीजिए हर बार जब कोई भैनक और नकारात्मक विचार आपके मन में आए तो उसकी जगे पर अपने सकारात्मक और महतपून लक्षे का विचार उसकी सजीव कलपना मन में ले आईए इस दौरान ऐसा समय भी आएगा जब आपको लगेगा कि ये प्रयास छोड़ दिया जाए क्योंकि आदमी के लिए सकारात्मक सोचने के अपेक्षा नकारात्मक सोचना ज्यादा आसान होता है और यही वज़े है कि सिर्फ पांच प्रत्रिशत लोग ही कामयाब हो पाते हैं आपकी कोशिश होनी चाहिए कि आप इसी प्रत्रिशत वाले वर्ग में अपनी जगए बनाए इन 30 दिनों के लिए आपके मस्तिश का नियंतरन पूरी तरह आपके हाथों में होना चाहिए इस दोरान दिमाग को वही सोचना होगा जिसकी अनुमती आप दें 30 दिनों की इस परीक्षण अवरी के दोरान हर दिन आप उससे भी ज्यादा काम करें जितना आपको करना है इसके अलावा एक उत्साही सकारात्मक रुख बनाए रखने के लिए पहले से भी ज्यादा कोशिश करें ये सारा कुछ ये ध्यान रखते हुए करें कि जीवन में आपको उसी अनुपात में कुछ मिलेगा जिस अनुपात में आप लगाएंगे जिस ख्षण आप किसी लक्षी की दिशा में काम करने का फैसला करते हैं उसी ख्षण आप एक सफल व्यक्ति बढ़ जाते हैं क्योंकि आप उसी ख्षण ऐसे सफल लोगों की शिर्णी में आ जाते हैं जिनने मालूम है कि वे किधर जा रहे हैं इसका मतलब है कि लक्ष निर्धारित करने के साथ ही आप प्रत्येक सो में से हीर्ष के पंच लोगों में आके लक्ष किस तरह हासल किया जाए इस चिंता में अपने आपको बहुत ज्यादा मतल जाईए इसे पूरी तरह उस शक्ते पर छोड़ दीजिए जो आप से ज्यादा समर्थ है आपको शिर्फ ये मालूम करना है कि आप किधर जा रहे हैं किस दिशा में जा रहे हैं बाकी के सारे प्रशने जैसे जैसे सामने आएंगे उनका जवाब भी खुद बखुद मिलता जाएका आप धर्मो पदेश के ये शब्द याद रखिए और उन्हें परीक्षन के दौरान हर दिन अपने सामने रखिए प्रशने पूछो और उसका जवाब तुम्हें प्राप्त होगा खोजो और तुम उसे पालोगे दस तक दो तुम्हारे लिए द्वार खुलेगा क्योंकि हर वो व्यक्ति जो जिग्यासा रखता है उत्तर पाता है जो ढूरता है उसे प्राप्त होता है और जो दस तक देता है उसके लिए द्वार खुलता है ये शब्द जितने सहज हैं उतने ही चमतकारी भी दरसल ये से धांत इतना सरल है कि हमारे कठिन शब्दों में उलजकर इसे समझना शायद ज्यादा मुश्किल होगा बस आप के लिए जरूरी है कि इन 30 दिनों के दौरान आपके सामने इस पच्च लक्षे हो और उसे पूरा करने का विश्वास भी चाहे आप किसी भी पेशे से जुड़े हो इन 30 दिनों के दौरान अपना सरवोत्तम प्रदर्शन करें जैसा अब तक आपने पहले कभी नहीं किया हर दिन अपना लक्षे अपने सामने रखें उसके बाइद जीवन का जो नया पहलू आपके सामने होगा उस पर आपको खुदाश्यर होगा प्रसिद संपादिका और लेखिका दरोथी ब्रैंड ने अपने लिए इस राज को ढून दिकाला अपनी पुस्तत वेक अप एंड लिव में इस बारे में उन्होंने लिखा है उनका पूरा चिंतन मनन और दर्शन जैसे इन शब्दों में समा गिया है इस तरहे काम करो बनो असफल होना संबब है दरोथी ने अपनी परीक्षण अवधी पूरी इमानदारी और विश्वास से पूरी की और अश्चेर जनक सफलता ने उनके पूरे जीवन में बदला ला दिया अब आप तीज दिनों तक अपना परीक्षण करें लेकिन तब तक परीक्षण शुरू ना करें जब तक आप इससे जुड़े रहने के लिए खुद को पूरी तरह तयार न कर लें आप पाएंगे कि दृड़ लगन शील होने की वज़े से आप में विश्वास भी जलक रहा है कहा जा सकता है कि दृड़ लगन विश्वास का ही दूसरा नाम है यदि आपको विश्वास नहीं है तो आप कभी भी लगन से काम नहीं कर सकते यदि 30 दिनों के परीक्षों के दौरान आप असफल हो जाएं यानि नकारात्मक विचारों से पराजित हो जाएं तो फिर से शुरुवात करें धीरे धीरे आपकी नई आदत बन जाएगी और आप अपने आपको उन गिने चुने लोगों में पाएंगे जिनके सामने कुछ भी असमभब नहीं है आप अपने कार्ड को मत भूलें जब आप जीने का ये नया धंग शुरू करते हैं तो ये कार्ड आपके लिए नहायद जरूरी है इसकी एक तरफ आप अतना लक्षे लिखें जो भी आपका लक्षे हो और दूसी तरफ धर्मो पदेश की ये पंक्तियां लिखें पूछो और वो तुम्हें मिलेगा धूडो और तुम उसे निश्चित पाओके दस तक दो और द्वार तुम्हारे दिये खुलेगा परीक्षन के दौरान अपने खाली समय में प्रेरक पोस्तके पढ़ें ये आपके लिए काफी उपयोगी रहेंगी जीवन में कभी भी कोई महानकारे बिना प्रेरणा के संपन्द नहीं हो सका है ये ध्यान रखें कि परीक्षन अवदी के 30 दनों के दौरान आपकी प्रेरणा अपने हीर्श बिंदो पर रहे सबसे बड़ी बात कि आप चिंता बिल्कुल ना करें क्योंकि चिंता भे को जन्म देती है और भे जीवन को तोड़ देता है याद रखें कि आपको अपना लक्ष अपने सामने बिल्कुल इस पच्च रखना है बाकी सारी चीजें खुद बखुद तय होती चली जाएंगी ये भी ध्यान रखें कि आप हमेशा शांत और प्रसंद नचित बने रहें किसी भी छोटी मोटी बात को इजाज़त ना दें कि वो आपको परिशान या खिन न करें और मार्क से हटा दें हो सकता है कि परीक्षन को कठें जान कर कोई कहे कि मैं इसकी चिंता क्यों करूँ देखिए जीवन में कोई भी असफल होना नहीं चाहता कोई भी अद्गचरा रहना नहीं चाहता कोई नहीं चाहता कि जीवन चिंता भय और निराशा से भरा हो इसलिए आपको हमेशा याद रखना है कि आप जो बोएंगे वही काटेंगे अगर आप नकारात्मक विचारों की फसल बोते हैं तो आप नकारात्मक सोच से भी भरे रहेंगे और यबी सकारात्मक विचार बोते हैं तो आपका जीवन प्रसंद रिचित सफल और सकारात्मक बने का और अब एक बात और अकसर ऐसी प्रविती देखी जाती है कि सुनी गई बातें धीरे धीरे भूलने लगती हैं इसलिए इस रिकॉर्ड को बीच बीच में बजा कर अपने आपको याद दिलाते नहें कि नई आदत विक्सित करने के लिए आपको क्या करना है नियम तंतराल पर अपने पूरे परिवार के साथ बैट कर इसे सुने आपको ऐसे बहुत सारे मिलेंगे जिनका कहना होगा कि वे इस नियम को जाने समझें सीखे बिना ही पैसा कमाना चाहते हैं यह वैसे लोग हैं जो बिना कोई परिश्रम किये बिना कोई कीमत चुकाए मुफ्त में ही बहुत कुछ पाना चाहते हैं और ऐसे लोग जीवन में असफल रहते हैं यहां जायज और सार्थक ढंग से पैसा कमाने का सर्वोत्तम तरीका है कि लोगों को उपयोगी और आवश्यक वस्तुएं तथा सेवाएं उपलब्द कराई जाएं हम अपने उत्पाद और सेवाओं का विन में ही लोगों को पैसों से करते हैं इसलिए प्रामानिक नियम के अनुसार हमें उसी अनुपात में आर्थिक लाब हासिल होगा जिस अनुपात में हम लोगों की सेवा करेंगे सफलता कभी भी पैसा कमाने का परिणाम नहीं है बलकि इसके विपरीत सफलता के परिणाम स्वरूप ही हम पैसा कमा पाते हैं और सफलता हमें उसी अनुपात में हासिल होगी जिस अनुपात में हम परिश्यम करेंगे लोगों को अपनी सेवाएं उपलब्द कराएंगे अधिकांश लोग इस नियम को उल्टा समझते हैं उनका मानना होता है कि अगर आप भरपूर पैसा कमा रहे हैं तो आप सफल हैं जबकि सचा ये है कि आप पैसा तभी कमा सकते हैं जब पहले आप सफलता प्रात कर लें अनिता उस आदमी की कहानी का उधारन ही बनेगा जो अंगीठी के पास बैठ गया और कहने लगा कि पहले मुझे आँच दो तब मैं लकणिया डालूगा आप क्या मानते हैं आज दुनिया में कितने लोगों का जीवन के प्रति ऐसा रवया होका उनकी संख्या करोडों अरुबों में होकी जबकि हमें समझना चाहिए कि पहले इधन डालने पर ही आख मिले की ठीक इसी तरह हमें पहले अपने सेवा कार्यों पर ध्यान देना चाहिए और तब पैसों की उम्मीद करनी चाहिए अपने आपको कभी पैसों से मत जोड़ें बलकि परिश्यम, कारे सेवा, सपनों और उन्हें साकार करनी की इच्छा से जोड़ें आप ऐसा करके देखें और फिर देखिए कि आपके पास कितनी प्रचुर संपत्य और सम्रिद्धी आती है सम्रिद्धी भी परस्पर विनमय के नियम पर ही आधारित है कोई भी व्यक्ति जो संभृधी के लिए परिश्रम और योगदान करता है वो स्वेम को संभृध बनाता है कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि परिणाम आपको उन लोगों से न मेले जिनकी आप सेवा कर रहे हैं बल्कि किसी और जगे से मिले क्योंकि ऐसा नियम है प्रतिक्रिया की समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है तीस दिन की परीक्षण अवरी से एक एक दिन करके गुजरते हुए हमेशा ध्यान में रखिए कि आपकी सफलता हमेशा उस सेवा के परिमान और गुणवत्ता से मापी जाएगी जो आपने लोगों को उपलब्द कराई है और पैसा सिर्फ इस सेवा को मापने का एक पैमाना है कोई भी व्यक्ति तब तक सम्रद नहीं बन सकता जब तक वो औरों को सम्रद न करे इस नियम में कोई अपवाद नहीं है एक बार यदि ये नियम अच्छी तरह समझ लिया जाए तो कोई भी विचारवान व्यक्ति अपना भाग्य स्वेम बतला सकता है यदि वो और अधिक चाहता है तो उसे लोगों को और अधिक सेवा उपलब्द करानी होगी और यदि वो और कम की चाहत रखता है तो उसे सेवा के परिमान में भी कमी करनी होगी यही वो मूले है जिसे आपको अपनी इच्छा और जरूरतों के लिए चुकाना होगा आप इस नियम को पलट सकते हैं ऐसा कभी भूल कर भी मत सोचिएगा क्योंकि ये असंभव है एक जाने माने मनों चिकित सकने सफलता पाने के लिए छे सूत्री उपाय बताएं हैं पहला एक निश्चत लक्ष नधारित करें दूसरा, अपने को कम आकने वाली नकारात्मक सोच को त्याग दें तीसरा, उन सभी कारणों पर विचार करना बंद कर दें जो आशंका जतलाते हैं कि आप सफल नहीं हो सकते इसके स्थान पर उन कारणों के बारे में सोचें जो आपको सफल होने का विश्वास दिलाते हैं अगर नकारात्मक विचार ही आप पर हावी हैं तो अपने बच्पन के दिनों तक पीछे लौड कर उन कारणों को ढून निकालने की कोशिश करें जिनकी वज़े से पहले पहल ये बात आपके मन में बैठ गई कि आप सफल नहीं हो सकते किसी ऐसे व्यक्ति का वरनन लिखकर जैसे आप आदर्श रूप में अपनाना चाहते हैं अपने विशय में अपनी धारणा को बदलें आपने जिस आदर्श सफल व्यक्ति का अनुसरन करने का फैसला किया है उसकी जगह पर स्वेम को रख कर सोचें और उसका अभिने करें मानव सब्विता के ग्यात इतिहास की शुरुआत से ही विशय शक्ये लोगों ने जो कुछ कहा है उसको अपनाने की कोशिश करें आप जैसा बनना चाहते हैं वैसा बनने की खीमत चुकाएं ये काम निश्चित रूप से उतना मुश्किल नहीं है जितना की एक असफल नाकाम व्यक्ति के रूप में जीवन चीड़ा तीज दिनों का परीक्षन पूरा करें इसे दोहराएं और फिर दोहराएं हर बार ये आदतें आपके भीतर आत्मसाथ होती चाहेंगी ज्यादा से ज्यादा और एक दिन ऐसा भी आएगा जब आप आश्चेर करेंगे कि आप किसी और धंग से कैसे जीवन व्यतीत कर रहे थे इस नए धंग से जीवन जीएं और प्रचुरता का द्वार आपके समक्ष खुल जाएगा और चारों और से सुख सम्रद्ध की ऐसी वर्शा होगी जिसके बारे में कभी आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा पैसा भरपूर मिलेगा लेकिन इससे भी ज्यादा महत्वपून है कि आपको शान्ती मिले और ये नियम अपना कर आप उन किने चुने लोगों में शामिल हो जाएंगे जो शान्त आनंद पून और सफल जीवन गतीत कर रहे हैं आज से ही आरंब कीजिए याद रखिए खोने के लिए आपके पास कुछ नहीं है जब कि पानी के लिए एक बिलकुल नया जीवन आपके सम्मुक है